अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, एक ज़रूरी बात, अगर आपको किचन अप्लायंसेज या होम अप्लायंसेज में कोई भी प्रोडक्ट चाहिए वो भी डिस्काउंट पर, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज की रेसिपी। आज बनाने जा रहे हैं चावल के आटे की idli और idli का poha. आपने चावल के आटे की idli भी खाई होगी, लेकिन आज चावल के आटे की जो idli बनती है ना, कभी-कभी ऐसा होता है कि idli बच भी जाती है और उसका रीयूज़ कैसे करें, तो इसमें इसका रीयूज़ भी हो जाएगा और आपके चावल के आटे की जो idli होती है ना, उसका poha भी बन जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं रेसिपी। हमने एक कटोरी चावल का आटा लिया है, इसे एक बड़े बाउल में ले लेंगे और साथ में आधी कटोरी दही इसमें मिक्स करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें आधी कटोरी दही मिला दिया है और इसमें थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देते हैं इस तरह से, और इसे खूब अच्छे से चला के रख देते हैं इस तरह से। अब इसमें जब पानी डालिएगा तो बहुत ही थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा ताकि इसमें लम्स ना पड़े। इस तरह से थोड़ा सा डालिए, इसे अच्छे से मिक्स करते जाइए इस तरह से। फिर और, क्योंकि जब हम इसमें इकट्ठे पानी डाल देते हैं ना तो लम्स का ज़्यादा खतरा रहता है, लेकिन आप जब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और चलाते हुए मिक्सिंग करते जाएंगे तो लम्स अपने आप धीरे धीरे कम पड़ जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह का एक स्मूथ पेस्ट ऐसा तैयार हो गया है, आप देख रहे हैं इसे। बस इस पोजीशन पे हमें इसे फेंट के रोक देना है और इसे ढक के 30 मिनट के लिए रख देना है।
देखते हैं फ्रेंड्स ये आटे का क्या पोजीशन है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये फूल चुका है अच्छी तरह से। फिर हम एक ऐसा कोई भी बर्तन लेंगे, इसमें अच्छे से तेल को लगा देंगे, इसको अलग रख देंगे। इसके बाद ये हमने इनो लिया है, आप इस इनो को इसमें डाल दीजिए इस तरह से, और इसमें जरा सा एक चम्मच पानी डाल दीजिए ताकि ये एक्टिव हो जाए इस तरह से। ये देखिए, बस।
अब ये रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो idli स्टैंड में भी इस तरह से इसे पका सकते हैं। हम बताते हैं कि हमने ये बर्तन क्यों लिया है। हम इसे idli का poha बना रहे हैं, सो हमने इसमें डाल दिया है इसे इस तरह से। जब हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे ना इसमें, तो ये समझिए बनेगी ही idli की तरह। आप चाहे इसे सांचे में बनाइए, चाहे इस तरह से हमने इकट्ठे बना लिया है। हमें idli का poha बनाना है, सो हमने जो है इसीलिए इसमें इकट्ठे डाल के पका ले रहे हैं। और अगर आपको idli खाने की इच्छा है तो आप idli स्टैंड में पका लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी आपको अच्छा लगे आप कर सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। ये देखिए, बस एक बार इसे हल्का सा टैप कर दीजिए इस तरह से। फिर एक बर्तन में पानी रख दीजिए जो कि खूब खौल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पानी खौलने लगा है। हमने इसमें एक ढक्कन डाल दिया है और जब हम ये पेस्ट तैयार करेंगे तो तुरंत ही इस खौलते पानी में इसे इस तरह से रख दीजिए, बराबर कर लीजिए पहले इसे, और इसे इस तरह से ढक दीजिए। इसे मीडियम आंच पे 15 मिनट के लिए पका लीजिए। फिर चेक कर लीजिए ये पका या नहीं। चेक करने का एक तरीका होता है कि आप कोई भी स्पून ले लीजिए यानी चम्मच ले लीजिए और उसे उल्टा करके इसमें पिन करिए। देखिए अगर इसमें चावल का आटा चिपक रहा है तो और कसर है पकाने की। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे जैसे आप ढोकला बनाते हैं ना उस तरह से इसे पका के रेडी कर लिया और मैंने इसे चम्मच से चेक भी कर लिया था। जब ये पक गया था तो हमने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया और उसके बाद इसे हमने एक ट्रे में कर लिया है। फ्रेंड्स, इसके दो तरीके, आप चाहें तो सबसे पहले इसके ऐसे साइड साइड कट्स कर दें, ढोकले की तरह पीसेस में काट लीजिए इस तरह से। ये सब इसके साइड्स कट कर दीजिए ऐसे। उसके बाद इसके आप पीसेस निकाल लीजिए इस तरह करके और इसके ऐसी कटिंग कर लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, दो तरीके हैं इस पोहे को बनाने के, यानी कि आप चाहे इसे बर्फी पीस में कट कर लीजिए, चाहे या आपके पास जो बचे हुए साइड के पीसेस आप इसको इसमें किसी चम्मच से अच्छे से फोड़ लीजिए, इस तरह महीन कर लीजिए जैसे ये हलवे की तरह बन जाएगा। ये देखिए, इसे हमने एकदम महीन कर लिया, यानी कि इसे बिल्कुल फोड़ के रेडी कर लिया है। अब आप चाहें तो इसको इस रूप में बनाएं, चाहे तो पीसेस के रूप में बनाएं, आपकी जैसी इच्छा हो वैसा कर सकते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है। हमने थोड़ी सी मूंगफली ली है जो साफ कर लिया है, इसे हम इसमें तल लेते हैं। सबसे पहले आंच तेज मत करिएगा वरना मूंगफली जल जाएगी। लो टू मीडियम पे रख के इसे अच्छे से पका लीजिए। ये देखिए पक गई है। बस हम इसे कढ़ाई से ऐसे बाहर कर देंगे इस तरह से। ये देखिए हमने मूंगफली तल के निकाल लिया है। फ्रेंड्स, इस मूंगफली में आप नमक और पिसा जीरा मिला के अलग रख लीजिए। इसके बाद तड़का मैंने रेडी किया है। इसमें मैंने 1 चम्मच करी पत्ती। तो इस तड़के में सबसे पहले हमने ये 1 चम्मच राई लिया है, ये डाल दिया, साथ ही करी पत्ता डाल दिया। जब तक ये तड़क रहा है तब तक ये देखिए हमने इसके लिए प्याज काट के रखी है। आधी चम्मच से भी कम हल्दी है, मिर्ची आधी चम्मच से भी कम है और नमक हमने पहले भी डाला था इसलिए थोड़ा ही नमक हमने लिया है। ये पक चुका है। इसके बाद हमने प्याज डाल दिया। प्याज को बहुत लाल नहीं करना है, इसका कच्चापन खत्म करना है बस। फ्रेंड्स, हमेशा याद रखिएगा जब भी हम तड़के का काम करते हैं ना, आँच ना जैसे हमें लो पे तब रखना पड़ता है कि जब हमें सब्जियों को बहुत अच्छे से पकाना हो, प्याज को बहुत लाल करना हो, लेकिन हल्की सी मीडियम हमने की है इसलिए कि हमें बहुत ज़्यादा प्याज को नहीं पकाना है, इसलिए इसे मीडियम आंच पे इस तरह से चलाते रहेंगे। उसके बाद जब मसाले डालेंगे फिर आंच को लो कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें हमने मसाले भी डाल दिए और ये देखिए जो हमने पीसेस काटे थे ये भी इसी में ऐड कर देते हैं इस तरह से। और जो हमने आपको बताया था आप इसे चूरे के रूप में जो रखे हैं वो भी इसी में मिक्स कर सकते हैं, लेकिन पहले हम इसे फ्राई करके अलग कर लेंगे, उसके बाद हम चूरे इसमें मिला देंगे। यानी कि आपको जो पसंद है, आपको पीसेस पसंद आए आप इस तरह से पीसेस वाला कर लीजिए। अगर आपको चूरे वाला पसंद आता है poha, जैसा कि हमने अभी दिखाया, तो आप चूरे वाला बना लीजिए, जैसा आपका दिल करे।
इसके बाद फ्रेंड्स इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, idli का poha बनकर रेडी है। आप इसे पीसेस में चाहे बना लीजिए, चाहे जैसे मैंने इसे हलवे के रूप में बनाया है, यानी कि बिल्कुल फोड़ के। तो फ्रेंड्स आप आगे के लेटेस्ट वीडियो ऐसे ही देखते रहिए। और फ्रेंड्स जब मैंने इसे हलवे की तरह फोड़ा ना, बनाने का स्टाइल सेम वैसे ही जैसे मैंने पीसेस वाला बनाया है। तो बस हो गया idli का poha, बस थोड़े ही मिनटों में रेडी। ना इसमें ज़्यादा ऑयल है कि हेल्थ के लिए नुकसान करे, ना इसमें मिर्च मसाला है कि कोई हेल्थ को इश्यू बनाए। सो फ्रेंड्स आगे के लेटेस्ट वीडियो ऐसे ही देखते रहिए। और हाँ फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you friends.